How to earn from guest post, कैसे जो है आप लोग guest post से अर्न कर सकते हैं विद INVESTMENT, विदाउट INVESTMENT, दोनों बताने वाला हूँ। लेकिन for beginners, for startup you should go with without INVESTMENT. आपके पास I am damn sure कि आपके पास INVESTMENT नहीं होगी, या आप चाह कर भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहेंगे क्योंकि ये एक फ्रेश बिजनेस होगा, न्यू बिजनेस होगा आपके लिए, एंड आप लोग नहीं चाहेंगे कि हमें इसका नहीं पता, ना ही एक्सपीरियंस है। तो सबसे पहले आप इस चीज़ को क्लियर करें कि guest post होती क्या है। इससे पहले वाली वीडियो लाजमी देखिएगा, अदरवाइज ये वीडियो में भी आपके लिए वेस्ट जाए। आपको एग्जैक्ट क्लियर होना चाहिए कि guest post होती क्या है, करते कैसे हैं, वेबसाइट्स वगैरह ये वो। तो इससे पहले वाली वीडियो में काफ़ी अच्छा एंड ईजी वे में एक्सप्लेन किया है। आप इसी ही प्लेलिस्ट की पहली वीडियो देख लें guest post होती क्या है। अच्छा, अब इसको स्टार्ट करने के लिए मैं आपको बताऊं कि इसको स्टार्ट करने के दो तरीके हैं। एक है 100% फ्री वाला जो कि बगैर INVESTMENT होगा, एक है पेड वाला जो कि विद INVESTMENT होगा, एग्जैक्टली पेड मीन INVESTMENT वाला। फ्री में ये सीन होता है, आप लोग क्या करते हैं, आप लोग guest post की साइट्स को फाइंड करते हैं, आप लोग उन वेबसाइट्स को फाइंड करते हैं, उन वेबसाइट्स के ओनर को फाइंड करते हैं, उनसे कांटेक्ट करते हैं, वो प्राइस बताते हैं आपको, फिर आप आगे आप उस, उस बंदे की वेबसाइट को रीसेल करते हैं। इसकी लाइव एग्जांपल दूं, डॉलेंस के पास आपके, आपने डॉलेंस को कहा कि डॉलेंस हम आपका जो है एयर कंडीशनर सेल करवाएंगे। डॉलेंस आपसे कहता है ठीक है, आप हमारा एक एयर कंडीशनर सेल करवा दें, हम आपको इतना परसेंट कमीशन देंगे। ठीक है, वो वेबसाइट, आप उस वेबसाइट के पास गए, वो वेबसाइट आपको नहीं कहती हम आपको इतना परसेंटेज देंगे, इतना, वो नहीं कहती। डॉलेंस क्या करता है, उसके एयर कंडीशनर की प्राइस मेंशन होती है, वेबसाइट्स की प्राइस मेंशन नहीं होती। तो वो आपकी मर्जी है, अगर वो बीस डॉलर चार्ज कर रहा है, आगे आप दो सौ की सेल कर सकते हैं, दो सौ की करें। अगर आपको पता लगे कि मार्केट में इसकी प्राइस तीस डॉलर जा रही है, चालीस डॉलर जा रही है, तो ऑब्वियसली फिर आप इतना ही कर सकते हैं। ठीक है, फ्री में यही होता है, फ्री में इस चीज़ को रीसेल कहते हैं। दूसरे अल्फाज बताऊं तो एक वेबसाइट आपने ली, आपने दस वेबसाइटें कलेक्ट की, Google dot com, Facebook dot com, Microsoft dot com, Bing dot com, ये सारी वेबसाइटें आपने कलेक्ट की, आपने इन वेबसाइट के ओनर से कांटेक्ट किया, ओनर ने कहा ठीक है हम इतना चार्ज करेंगे, आप, आपकी हम हर guest post जो है लाइव कर लेंगे। फिर अब आप आगे से रीसेल करते हैं इस चीज़ को। इसके लिए आपकी कोई INVESTMENT नहीं पड़ती है, आपका जस्ट इन्वेस्ट होता है तो वो है टाइम, कि आपने टाइम देना है, आपने क्लाइंट फाइंड करने हैं, आपने डील करनी है, वो सब कुछ आपने करना है, बाकी INVESTMENT nothing, zero INVESTMENT। पेड में ये सीन होता है, जो पेड है वो ये है कि आप अपनी साइट्स बनाते हैं, आप साइट्स ढूंढते हैं, आप उन पर कंटेंट राइटिंग करवाते हैं, आप उन पर जो है एसईओ करवाते हैं, आप जो है उन पर गूगल सबमिशन करवाते हैं, फिर तीन से चार महीने लगते हैं, ट्रैफिक आती है, फिर आप ऑफर करते हैं।
इसमें ये सीन होता है, पेड में जो है, पेड में यही सीन होता है कि फ़ायदा इस लिहाज से है कि आपकी वेबसाइट है, आपकी मर्ज़ी जितने मर्ज़ी चार्ज करें, जिसको लेना होगा लेगा, जिसको नहीं लेने की वो नहीं लेगा। मैंने फ्री क्यों कहा आपको कि फ्री से क्यों स्टार्ट करें? जब आप फ्री स्टार्ट करने लगेंगे आप करेंगे अर्न मनी, ठीक है। आपने थोड़ी सी मनी जब कलेक्ट कर ली, आपने अर्निंग स्टार्ट कर ली, अब आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि अब आप पेड में मूव हो जाएं। Let suppose आपने काफ़ी टाइम स्पेंड कर लिया है, आपने काफ़ी फ्री वे से रीसेलर से आपके पास हज़ार वेबसाइट्स आ गई हैं, आपके पास पाँच हज़ार वेबसाइट्स आ गई हैं, अब आप रीसेल कर रहे हैं, आपका बिजनेस अच्छा चल रहा है, अब आप चाहते हैं कि मैं पेड में मूव हो जाऊं, तो one hundred percent you should move, okay, you should move and you should start your own blog. अपना ब्लॉग बनाएंगे, कंटेंट राइटिंग के लिए हायर करेंगे, एसईओ के लिए हायर करेंगे, अपने वेबसाइट पर ट्रैफिक लाएंगे। जब आपकी वेबसाइट अच्छी पीक पर चली जाती है, लाखों में विजिटर्स आपको आना शुरू हो जाते हैं। ये कोई एक दो दिन का टारगेट नहीं होता, ये एक दो साल का टारगेट होता है। फिर आप इसे जितना चाहे चार्ज कर सकते हैं। मैं आपको वो तरीके भी सिखाऊंगा जिससे जो है आप लोग स्टार्ट में ही अर्न करने लग जाएंगे। वो तरीके भी सिखाऊंगा कैसे जो है अपने ब्लॉग को ऊपर तक ले जाएंगे। वो ए टू जी आपको मैं बताने वाला हूँ कि कैसे वो इस प्लेलिस्ट में आपके साथ शेयर किया जाएगा। एंड वो कब कब शेयर होगा, जब जब आप इस वीडियोस को लाइक करते जाएंगे, शेयर करते जाएंगे, अच्छा रिस्पॉन्स देंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ कुछ लाइव। ये एक वेबसाइट है guest post share dot com जो कि मेरी है, ठीक है। तो मैं अब यहाँ पर, अब इनमें इतनी वेबसाइट्स हैं, कुछ मेरी भी हैं, कुछ रीसेल की भी हैं। देखिए मिक्सअप काम हो रहा है। मैंने ये, मेरे कुछ ऐसे ब्लॉग भी हैं जिन पर सिर्फ मैं ओनर हूँ, मैं प्रोवाइड करता हूँ, लेकिन ये ऐसी साइट्स हैं जिनका एक एडिटर नहीं है, ओनर एक ही, एडिटर इतने नहीं है। हर इतने एडिटर हैं कि हर किसी के पास इसकी वेबसाइट की जो है डिमांड है पड़ी है, हर कोई प्रोवाइड कर सकता है इस पर। तो ये रीसेलिंग होगी, हर कोई रीसेल कर रहा है इस पर इस पर। लेकिन अपने ब्लॉग की ये मर्जी होती है कि सिर्फ हमने ही करनी है ना सेल, हम ही स्पेसिफिक प्राइस रखते हैं। हमने कहा ये हमारा ब्लॉग है, इतनी ट्रैफिक है, इनमें प्राइसिंग का इशू है। मार्केट वॉच डॉट कॉम एक रुपया भी नहीं लेता। Market market watch dot com कहता है मैं आपका कंटेंट फ्री में भी पब्लिश कर दूंगा, वन हंड्रेड परसेंट मुझे क्वालिटी कंटेंट चाहिए। लेकिन लोगों ने क्या किया, इसको एक मार्केट बना दिया, इसकी एक मार्केट चला दी, लोग इसको अब इसीलिए तीस डॉलर, चालीस डॉलर, पचास डॉलर में इसको सेल कर रहे हैं। आगे वो बेशक फ्री में करते हों या किसी ऑथर से लिंक हो, वो मैं आपको बताऊंगा इन बड़ी बड़ी वेबसाइट से कैसे आपने फ्री में लिंक लेना है एंड कैसे आप इनको पेड में लिंक करके निगोशिएट ए टू जी, यार आपको इस लिस्ट में सब कुछ मिलेगा। फिलहाल इससे आप कैसे अर्न कर रहे हैं। अब मान लीजिए आपके पास हज़ार साइट्स आ गई, ये मैं अब ये आप पे डिपेंड करता है कि इनको एक वेबसाइट पर पब्लिश करें या मेरे पास investment है, मैं अपनी इस वेबसाइट को प्रमोट कर सकता हूँ, मैं अपने क्लाइंट्स ला सकता हूँ, ये अब मेरी मर्ज़ी है। मेरे पास पहला ऑप्शन यही है कि मैं अपना ओन वेबसाइट बनाकर उन पर सेल करूं, जैसे आपके सामने ये लाइव सैंपल है कि अपनी एक वेबसाइट बनाई, उनमें आपने सारी guest post की साइट मेंशन कर दी, आपने कॉन्टैक्ट फॉर्म लगा दिया और जो भी जिसको भी जो साइट चाहिए होगी वो यहाँ पे सर्च कर सकता है और वो जो है सर्च करने के बाद आपसे कॉन्टैक्ट कर सकता है। आपके पास दूसरा ऑप्शन होता है, ये अभी रीसेलिंग, ये फ्री वाला बता रहा हूँ कि आप फ्री में कैसे, ये ये भी फ्री में ही है, ठीक है। और दूसरा आपके पास तरीका है वो है फाइवर पर, कि लोग फाइवर पर इस वक्त कैसे जो है, मैं आपको फाइवर पर दिखा देता हूँ कि लोग कैसे अर्न कर रहे हैं, लोग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। लेट सपोज यहाँ पर आए और यहाँ पर हमने लिखा guest post और लोग इसकी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। I will build C B D marijuana guest post high authority wide follow backlinks, I will D R seventy seven. ये मैं आपको चीज़ें क्लियर करूँगा कि डी आर क्या होता है, डी ए क्या होता है, ये वो, ठीक है। I will provide guest post on Google news site. Google news site क्या होती है वो भी मैं आपको बताऊंगा। I will do guest post on D A seventy six Google news site. ये देखें लोग अर्न कर रहे हैं। ओ my god, wow, D A fifty plus niche guest post style backlink, I will do guest post. ये देखें लोग यहाँ से भी अर्न कर रहे हैं और लोग जो है यहाँ से भी अर्न कर रहे हैं। ये आपका भाई यहाँ पे है, 2017 से हमने guest post शुरू की थी, 2016 के एंड से, and it was my startup business. मैंने पहले वाली वीडियो में बताया कि ये मेरा स्टार्टअप बिजनेस था जिसको मैंने स्टार्ट किया था। ये देखिए 2017 की बात है। ये भी एक प्रोफाइल है, मेरी मल्टीपल प्रोफाइल होती थी फेसबुक पर, मैं गोरों की तरह सेल करता था। मेरी पड़ी होगी पोस्ट, ये देखें ये मेरी मेरी इस नाम से एक आईडी तो उड़ भी गई थी, रिपोर्ट की गई थी बड़ी जगह, या नहीं उनमें ऐसा नंबर। ये देखें ये 2020 में इस पर सेल करता था। ये देखें ये 2019 की है। ये देखें जब साइटें होती थी, लिस्ट होती थी। पीबीएन भी आपको बताऊंगा क्या होता है। एंड फेसबुक से ये दिखाने का ये मकसद है कि फेसबुक से भी आप अर्न कर सकते हैं, कि फेसबुक से कैसे अर्न करना है, लिंक्डइन से कैसे करना है, ट्विटर से कर, ए टू जी आपको बताऊंगा। और ये सारी फ्री प्रमोशन है, ये फ्री। ये देखिए 2018 में guest post की सर्विसेज देते थे और 2019, वैसे मैं खुद भी आज देख रहा हूँ अपनी, हैरान कौन बात है वैसे। अच्छा ठीक है, तो फेसबुक के प्रोवाइड करेंगे आप लोग जो है फाइवर पर प्रोवाइड करके अर्न कर सकते हैं, आप अपनी वेबसाइट बनाकर अर्न कर सकते हैं, आप लिंक्डइन पर, आप ट्विटर पर, आप मल्टीपल सोशल प्लेटफॉर्म पर आप इनके ग्रुप्स वगैरह ये वो ज्वाइन करके फ्री वाला स्टार्ट कर सकते हैं। अब आती है पेड की बारी। पेड में क्या होता है, कितनी investment रिक्वायर है, कैसे स्टार्ट करेंगे, क्या करना है। जैसे मैंने पहले बताया फ्री से आप लोग अर्न कर रहे हैं तो आप लोग मान लीजिए एक ब्लॉग स्टार्ट करने के लिए आपको कितनी investment चाहिए। आपको investment चाहिए ग्यारह डॉलर डोमेन की, आपको एक अच्छी होस्टिंग लेनी पड़ेगी जिसकी मे बी कॉस्ट पड़ सकती है आपको थर्टी, फोर्टी या फिफ्टी डॉलर पर ईयर की होस्टिंग की, तो साठ सत्तर डॉलर यहीं पे बन गए। फिर आपको investment चाहिए उस पर कंटेंट राइटिंग के लिए। कंटेंट राइटिंग के लिए अब आप खुद सोच सकते हैं कि कितनी investment रिक्वायर होती है। पाकिस्तान में नॉर्मली जो है राइटर्स चार्ज कर रहे हैं वो वन पी के आर से लेकर टेन पी के आर तक लोग हैं जो चार्ज कर रहे हैं। गोरों से लिखवाएंगे और ज़्यादा महंगा पड़ता है। अब आप मान लीजिए आपकी वेबसाइट का टारगेट था कि हमने स्टार्ट में पचास कंटेंट पब्लिश करने हैं तो INVESTMENT काउंट कर सकते हैं। तो फिर उसके बाद आपने एस ई ओ के लिए पर्सनस को हायर किया, उसकी इन्वेस्ट उसके लिए भी INVESTMENT लगती है, वो भी काफ़ी कॉस्टली होती है, वो भी आप काउंट कर लें। तो सिर्फ एक ही ब्लॉग को स्टार्ट करने के लिए आप सोच सकते हैं कि आपकी INVESTMENT लाख से भी ऊपर जा सकती है, एक लाख से भी ऊपर की आपकी INVESTMENT जा सकती है सिर्फ एक वेबसाइट को स्टार्ट करने के लिए। लोग ऐसे स्टार्ट करके बैठे हैं, लोग हज़ार हज़ार लिस्ट हो, आप वो ना समझे, वो साइट्स और होती हैं जो लोग इस वक्त बैठे हैं ना, हज़ार साइट्स लेकर, ये हज़ार साइट्स हैं, मैं इसका ओनर हूँ, ये वो, वो हमें पता है वो किस किस्म की वेबसाइट है और आप उसके ओनर कैसे बने हुए हैं। असल स्टार्टअप guest post का असल guest post जिसको मैं आपको ले, मैं क्यों एक लाख की INVESTMENT आपको बता रहा हूँ एक ब्लॉग स्टार्ट करने की, क्योंकि मुझ-, आप सोच सकते हैं कि इसका पोटेंशियल दो साल बाद कहाँ तक होगा। आपकी ये सारी INVESTMENT with in few month आपकी रिकवर हो जाती है, लेकिन ये काफ़ी जो है फिर आपको रिस्क में डाल सकता है, क्योंकि आप इसमें एक्सपीरियंस नहीं है, आप गूगल की अपडेट्स का नहीं पता आपको कैसे वो मारता है, वहाँ सर ऊपर से खड़ा होता है, मैं कहता हूँ इंसान मार के नीचे डालता है वो, चाहे फिर दो उसमें फिर वही स्पैमिंग वगैरह की जाती है। तो मैं अभी आपको ये रिकमेंड करूँगा पेड की तरफ ना मूव करें, फ्री से स्टार्ट करें, फ्री से पहले अर्न कर लें, अर्न करके फिर आपको लगे कि अब आप पेड स्टार्ट कर सकते हैं, आपको कुछ एक्सपीरियंस भी हो जाएगा, आपको चीज़ों का पता चल जाएगा, आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे, देन आप इजीली जो है अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। एक ब्लॉग से करें, आप दस ब्लॉग से करें, आप सौ ब्लॉग से करें, जितना जितना एक्सपीरियंस करते जाएंगे आप ब्लॉग बढ़ाते जाएंगे एंड वहाँ से आप अर्निंग कर पाएंगे। और अर्निंग के लिए भी तरीके आपको बता दिए। अब नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में इंशाल्लाह हम डिस्कस करने वाले हैं कैसे साइट्स फाइंड करते हैं, पिच क्या होती है, कैसे जो है हम लोग उनसे कांटेक्ट करते हैं, कैसे डील करनी होती है क्लाइंट्स के साथ, कैसे वेबसाइट्स ओनर के साथ डील करनी पड़ती है, कैसे जो है हम लोग वेबसाइट्स अपनी ही कैटेगरी के रिलेटेड फाइंड करेंगे। लेट सपोज फैशन की कैटेगरी के लिए साइट्स कैसे फाइंड की जाती हैं, और फूड्स के लिए और टेक के लिए डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज की साइट्स आपको फाइंड करनी पड़ती हैं। अभी आप देखें ये जो है मैंने अपनी ही लिस्ट में सिर्फ अभी तक जनरल साइट्स फाइंड की हैं, मेरे ख्याल में जनरल हैं, बिजनेस भी आई होंगी या टेक भी आई होंगी, मैं दिखाता हूँ। मुझे नहीं लगता कि अभी इन कैटेगरीज की मैंने फाइंड की, अभी सिर्फ मैंने जनरल की की थी, और इनमें भी दो तीन हैं सारे। मैं कहता हूँ भाई इतनी, इतना मैं रश लगा हुआ है, इतना हाईएस्ट रेट चार्ज कर रहे हैं वेबसाइट। इसलिए मैं आपको कहता हूँ जब आपकी अपनी वेबसाइट होती है ना, आप मालिक होते हैं अपनी वेबसाइट के, आप फिर अपनी मर्जी का ही रेट रखते हैं, वहाँ से कमी बेशी कोई नहीं होती। तो मैं अब जिन वेबसाइट से कांटेक्ट करता हूँ हैरान हूँ, इतना इतना लोग चार्ज कर रहे हैं जो कि बस से भी बाहर है, बस इंसान रेट सुनकर ही साइड पर हो जाता है। तो फिर यहाँ पर हमने वो वेबसाइट सब उनको रीसेल करना पड़ता है जिनमें हमें भी नज़र आए कि पोटेंशियल है या नहीं है।
अब लेट सपोज एक ऐसी वेबसाइट को हम रीसेल करने बैठ जाएं, वो चार्ज कर रहा हो पाँच सौ डॉलर, तो नामुमकिन ही हुआ ना। फिर आप सारा दिन क्या सारा साल उसको रीसेल करते रहें, कोई एक क्लाइंट ही नहीं आएगा। आपको उन साइट्स को फाइंड करना है जिसमें जिनमें आपको रीज़नेबल रेट हो, जिनका आप इजीली रीसेल कर सकें और जिन पे आपको लगे कि इसमें से अच्छा कमीशन मेरा रह जाएगा, तो फिर आप उन साइट्स को प्रमोट करते हैं। बाकी जो है नेक्स्ट वीडियोस में इंशाल्लाह काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो को पसंद आई है, अच्छा लगा है, लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।